नमस्कार, स्वागत है आपका N27 News में। आपके साथ मैं हूं खुशी मित्तल। आज के समय में लगभग लोग नौकरी कर रहे हैं, कोई सरकारी कर रहा है तो किसी को प्राइवेट संस्था में मजदूरी कर पैसे कमाने पड़ रहे हैं। सरकारी नौकरी में सरकार की तरफ से एक तय salary मिलती है और अलग से कुछ भत्ते भी मिल जाते हैं। वहीं आम तौर पर भारत में वेतन का भुगतान हर महीने की सातवीं तारीख को किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 164 के अनुसार राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्त का अधिकार राज्यपाल के हाथों है और राज्यपाल बहुमत प्राप्त दल के नेता को मुख्यमंत्री के पद के लिए आमंत्रित करता है। अब जरा सोचिए कि सरकार को कितनी salary मिलती होगी। सरकार से हमारा मतलब उस तंत्र को चलाने वाले नेता से है जिसमें पीएम, एमपी और एमएलए आ जाते हैं। इसी में अब जानते हैं कि CM की salary कितनी होती होगी। बताइए, अगर आपसे ये सवाल कोई पूछे तो आप इसका जवाब क्या देंगे? उसमें भी सबसे अधिक वेतन वाले CM की बात कोई कर दे तब आपके पास क्या उत्तर होगा? आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही सवालों के जवाब देने जा रहे हैं। साथ ही ये भी बताएंगे कि salary का निर्धारण किस आधार पर होता है और उसमें बदलाव करने का अधिकार किसके पास होता है। आइए जानने की कोशिश करते हैं। किसी राज्य के मुख्यमंत्री को राज्य में वही स्थान प्राप्त होता है जो प्रधानमंत्री को देश में प्राप्त होता है। किसी राज्य का मुख्यमंत्री राज्य विधानसभा में विधायकों का नेता होता है, जबकि प्रधानमंत्री loksabha में सांसदों का नेता होता है। भारत सरकार के अधिकारों को उनके काम के बदले वेतन मिलता है। भारतीय राष्ट्रपति का वेतन 5 लाख प्रति माह है, जिसमें उन्हें अलग से भत्ते भी मिलते हैं। दूसरी ओर भारत में मुख्यमंत्रियों का वेतन अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री को देश के अन्य मुख्यमंत्री की तुलना में सबसे अधिक वेतन मिलता है। वहीं अगर सबसे अधिक salary पाने वाले टॉप 5 राज्य केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो तेलंगाना नंबर 1 पर आता है। वहां के CM की मंथली salary 4,10,000 रुपए है। दूसरे नंबर पर दिल्ली है, जहां के CM को 3,90,000 रुपए प्रति माह मिलते हैं। उसके बाद महाराष्ट्र, जहां 3,40,000 रुपए। फिर आंध्र प्रदेश का नंबर आता है, जहां के मुख्यमंत्री को मंथली 3,35,000 रुपए मिलते हैं। बिहार की बात करें तो वहां के CM को 2,15,000 रुपए की मंथली salary मिलती है। सबसे कम salary पाने वाले राज्य की लिस्ट में मणिपुर, नागालैंड और त्रिपुरा आता है, जहां के CM को प्रति महीने एक लाख बीस हजार, एक लाख दस हजार तथा एक लाख पाँच हजार पाँच सौ पचास रुपये मिलता है। CM वेतन और भत्तों के साथ साथ अन्य भत्ते और विशेष अधिकार पाने के भी हकदार होते हैं। मुख्यमंत्री को उसे मुफ्त आवास, यात्रा भत्ता, चिकित्सा सुविधाएं आदि प्राप्त होते हैं। इस तरह से तेलंगाना के CM को बाकी राज्यों के सभी CM में सबसे ज़्यादा और त्रिपुरा के CM को सबसे कम salary मिलती है। तो अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27news.
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।